Hello everyone, welcome to Saad Beckon channel. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे संज्ञा कारक यानी noun case. Nouns के कितने case हैं इंग्लिश ग्रामर में वो पढ़ेंगे डिटेल में। Nouns के बेसिकली थ्री टाइप्स हैं इंग्लिश ग्रामर में। पहला टाइप है सब्जेक्टिव या nominative case, सेकंड है ऑब्जेक्टिव या accusative case, या थर्ड है हमारा possessive case. सब्जेक्टिव, इसे सब्जेक्टिव भी कहते हैं, नॉमिनेटिव भी कहते हैं, डिपेंड करता है कौन सी बुक्स आप पढ़ते हैं, दोनों ही सही हैं। ऑब्जेक्टिव भी कहते हैं सेकंड वाले को और एक्यूजेटिव भी कहते हैं। तो अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट टाइप पढ़ते हैं सब्जेक्टिव और nominative case. अब देखते हैं अपना फर्स्ट case, सब्जेक्टिव या nominative case. ये बेसिकली है क्या? देखिए, सब्जेक्टिव या nominative case है सब्जेक्ट ऑफ अ वर्ब, यानी कि सेंटेंस होता है उसमें सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट होता है। जो noun सब्जेक्ट पार्ट है, कोई noun या प्रोनाउन सब्जेक्ट में आ सकता है, जो noun या प्रोनाउन सब्जेक्ट कैटेगरी में आता है उसको हम सब्जेक्टिव या nominative case कहते हैं, सब्जेक्ट ऑफ अ वर्ब। तो एग्जाम्पल्स देखते हैं। मोहन मैरिड कमला, यहाँ पे सब्जेक्ट में मोहन है और मैरिड यहाँ पे वर्ब है, तो इस वर्ब का क्या है सब्जेक्ट? मोहन है, तो मोहन हमारा यहाँ पे nominative case होगा। Second example, the cat kill the mouse. तो the cat जो कि हमारा noun है वो सब्जेक्ट एरिया में आ रहा है सेंटेंस के, राइट। तो ये हमारा सेम nominative case हुआ। थर्ड वाले में he brought a silver watch, again he जो मेरा प्रोनाउन है वो यहाँ सब्जेक्ट है, ठीक है, ब्रॉट मेरा वर्ब है, तो वर्ब का सब्जेक्ट क्या है? ही। सो ही हमारा nominative case हुआ। किसी भी सेंटेंस में जो सब्जेक्ट होता है वो उसका nominative case होता है। सेंटेंस की वीडियो अगर मैंने नहीं देखी है तो मैं आई बटन में लिंक दे दूंगा, आप वहां जाके देख सकते हैं। सेंटेंस की, सेंटेंस को समझना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब आते हैं सेकेंड case पे, जो है हमारा ऑब्जेक्टिव या accusative case. सेकेंड case था हमारा ऑब्जेक्टिव और accusative case. ये बेसिकली कहता है ऑब्जेक्ट ऑफ अ वर्ब, यानी सेंटेंस मैंने आपको पहले बताया कि सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट से बनता है। जो noun या प्रोनाउन ऑब्जेक्ट कैटेगरी में लाई करता है उसे हम कहते हैं ऑब्जेक्टिव या accusative case. एग्जाम्पल्स देखते हैं। The man hit the dog, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट में हमारे पास डॉग है, ठीक है। सब्जेक्ट में क्या है? मैन है, जो हमारा क्या होगा? सब्जेक्टिव nominative case होगा, और हिट हमारा वर्ब है, तो यहाँ डॉग हुआ हमारा objective case, fine. Second example, he loves her. He हमारा सब्जेक्ट है, लव्स हमारा वर्ब है और हर हमारा ऑब्जेक्ट है, तो जो ऑब्जेक्ट कैटेगरी में लाया करता है उसे हम कहते हैं एक्यूजिटिव या objective case. Third, George paints a picture. यहाँ पे पिक्चर हमारा ऑब्जेक्ट में है, फाइन, तो ये होगा ऑब्जेक्टिव या accusative case, और जॉर्ज हमारा सब्जेक्टिव nominative case होगा क्योंकि ये सब्जेक्ट एरिया में लाई कर रहा है, पेंट्स हमारा वर्ब होगा।
थर्ड case है हमारा possessive case, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। मैं बताऊंगा इसमें आपको कि how to form a possessive case, possessive case बनाया कैसे जाता है। possessive case बेसिकली तीन कंडीशंस में बनाते हैं हम, जैसे कि for singular noun, singular noun के लिए हम कैसे बनाते हैं possessive case, उसमें हम अपॉस्ट्रोफी एस लगा देते हैं आफ्टर अ सिंगुलर noun, ठीक है। जैसे गर्ल था मेरा, गर्ल जी आई आर एल, मेरा सिंगुलर noun है गर्ल, मैंने इसमें लगा दिया अपॉस्ट्रोफी एस, इसका मैंने possessive case फॉर्म कर दिया, ठीक है। ऐसी फार्मर, फार्मर मेरा, मेरा सिंगुलर noun था और मैंने इसके आगे पजेसिव बनाने के लिए सेम इसमें अपॉस्ट्रोफी एस लगा दिया। सेम हॉर्स मेरा सिंगुलर noun था, हॉर्स, इसके आगे मैंने लगाया अपॉस्ट्रोफी एस ताकि इसे possessive case बना सकूं। सेकेंड कंडीशन है for plural noun ending with S, वो प्लूरल noun जो एंड होते हैं एस से, जैसे कि girls, G I R L S, ये प्लूरल noun है, तो इसको हम मैं कैसे पजेसिव बनाऊंगा, इसमें सिर्फ मैं अपॉस्ट्रोफी लगा दूंगा, ठीक है। लास्ट में अपॉस्ट्रोफी लगा दिया, ये रहा, राइट। सेम फार्मर्स, एस से एंड हो रहा है, इसमें लास्ट में मैंने अपॉस्ट्रोफी लगा दिया ताकि possessive case बना सकूं। सिमिलरली हॉर्सेज, एस से एंड हो रहा है, लास्ट में इसमें मैंने अपॉस्ट्रोफी यूज़ करा है। Third condition for plural noun ending without S, वो प्लूरल noun जो एस से एंड नहीं होते हैं उसको हम कैसे फॉर्म करते हैं पॉजेसिव, सिमिलरली अपॉस्ट्रोफी एस लगा के ही हम उन्हें फॉर्म करते हैं। जैसे कि मैन, एम ई एन, इसमें एस से एंड नहीं हो रहा है मैन, राइट, और ये प्लूरल noun है, तो इसे हम कैसे फॉर्म करेंगे पॉजेसिव, इसमें अपॉस्ट्रोफी एस लगा देंगे। सिमिलरली चिल्ड्रन, एन से एंड हो रहा है, एस से एंड नहीं हो रहा है, सिमिलरली इसे possessive case बनाएंगे अपॉस्ट्रोफी एस लगा के। विमेन में सिमिलरली एन से एंड हो रहा है, एस से एंड नहीं हो रहा है, तो हम क्या लगाएंगे, अपॉस्ट्रोफी एस लगाएंगे ताकि ये possessive case बन सके। आई होप आपको तीनों case समझ में आज आ गए होंगे, सब्जेक्टिव, ऑब्जेक्टिव और most important possessive case. Video पसंद आई तो लाइक करना, share करना और लास्ट में सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thanks for watching.